आजकल मार्केट में नकली दवाएं धड़ल्ले से बिक रही हैं। ज़्यादातर लोग मेडीकल स्टोर से सर्दी, खांसी और बुखार की दवाएं खरीद कर खा लेते हैं। अगर आप भी ऐसी गलती करते हैं तो सावधान हो जाए, ये दवाएं नकली भी हो सकती हैं। जब भी आप ऑनलाइन या मेडीकल स्टोर से अपनी दवाएं खरीदें तो कुछ बातों का खास ध्यान रखें। तो आइए आपको बताते हैं नकली और असली दवाओं की कैसे पहचान करें। हाय हेलो नमस्कार, मैं कोमल सिंह और आप देख रहे हैं Uttar Pradesh Times का खास प्रोग्राम lifestyle. मेडीकल स्टोर से दवा खरीदते वक्त इस बात का ध्यान रखें कि असली दवाओं पर क्यूआर कोड प्रिंट किया जाता है। इन दवाओं पर एक खास तरह का कोड प्रिंट होता है जिससे दवा के बारे में पूरी जानकारी और सप्लाई चेन की पूरी डिटेल दी गई होती है। ऐसे में जब भी आप दवा खरीदें तो ये चेक कर लें कि आपकी दवाई पर ये कोड मौजूद है या नहीं। अगर दवा पर क्यूआर कोड नहीं है तो नकली दवा हो सकती है। तो आपको ऐसी दवाओं को खरीदने से बचना चाहिए। अगर यूनिक क्यूआर कोड वाली दवा खरीद रहे हैं तो क्यूआर कोड को स्कैन जरूर कर ले, इससे आपको दवा के बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी। नियम के हिसाब से सौ रुपये से ज़्यादा की कीमत वाली सभी दवाओं पर क्यूआर कोड अनिवार्य होता है। अगर दवा पर क्यूआर कोड नहीं है तो इसे ना खरीदें। दवाओं पर क्यूआर कोड होते हैं तो वो एडवांस वर्जन का होता है। इसकी पूरी डिटेल सेंट्रल डेटाबेस एजेंसी से जारी की जाती है। अलग-अलग दवाओं के साथ क्यूआर कोड भी बदला जाता है, इसलिए नकली क्यूआर कोड बनाना मुश्किल है। ऐसी ही तमाम हेल्थ से जुड़ी अपडेट के लिए देखते रहिए Uttar Pradesh Times.